So hello to all my viewers, I am Akash Roy and welcoming once again you in Akash Time Education. तो बच्चों आप लोग मुझको जो है क्वेश्चन करते हो, लाइव सेशन पे एक क्वेश्चन मेरे पास आया था, मैंने उनको उसको बोला था कि मैं इसके ऊपर अलग से वीडियो लाऊंगा। हर साल आता हूँ ब्रांच चॉइस। यस, ये बहुत एक टफ एंड कठिन मुद्दा है आपके लाइफ के लिए। देखिए कोई एक डिसीजन आपका लाइफ चेंज और लाइफ को बना सकता है ऑब्वियसली। तो डिसीजन जो है बहुत सोच समझ के लेना पड़ेगा कि कौन से ब्रांच से हमको बीटेक अभी करना चाहिए। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सीएससी कर लो भाई, सीएससी मतलब जिंदगी है। ये क्या सही बात है? क्या सीएससी के अलावा जो हमारे कोर ब्रांचेस हैं सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इसमें कौन से कैसे अपॉर्चुनिटीज हमको मिलते हैं? चलिए इस वीडियो में एक छोटा सा बट एक इंपॉर्टेंट अपडेट आपको मैं ऑब्वियसली शेयर करना चाहूंगा। बट उससे पहले चैनल पे जो लोग पहली बार आ रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब करना, नोटिफिकेशन बटन को ऑन कर लो, because Akash time education को ऐसी wbjee का हर एक अपडेट मिल जाएगी। इस वीडियो को बहुत बहुत ही मन लगा के सुनना, लास्ट तक शेयर करना सारे दोस्तों को। चलिए शुरू करते हैं। बेसिकली देखिए आप लोग सुन लीजिए कि right now in this time जब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बहुत स्ट्रांग हो गया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अभी राइट this time पे बहुत ज्यादा उसका बाजार जो है बहुत स्ट्रांग है in not only India but all over world पे। तो इससे तो करेंटली हमको ये चीज पता चलता है कि जो कंप्यूटर साइंस रिलेटेड, जो कंप्यूटर रिलेटेड जो ब्रांचेस है like C S C, I T and कुछ हद तक ई सी ई, ये सब ब्रांचेस का प्रायोरिटी थोड़ा बहुत बढ़ गया है दो हज़ार बारह, तेरह, चौदह के मुकाबले में मुकाबले में। उस टाइम पे जो मदर ब्रांचेस होती थी, मतलब बेसिकली जो कोर ब्रांच आप बोलते हो सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, उसका थोड़ा ज्यादा दबदबा रहता था। तो क्या भैया ओनली सीएससी ऑप्शन है? तो मैं आपको बोलूंगा नहीं भाई, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप लोग अगर आप हाईली मोटिवेटेड हो कि आपको कोडिंग करना है, आप हाईली मोटिवेटेड हो, आपको कंप्यूटर के साथ हाईली जुड़ा है, लगा हुआ है, तो तभी मैं बोलूँ। क्या आप लोग क्लास ट्वेल्थ के बाद जो है आईआईटी नहीं जा पाए हो, आप लोगों का सपना है आईआईटी जाने का, तो आप लोगों के हाथ में एक बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है। अभी आप लोग आईआईटी जा सकते हो, अपने ड्रीम कॉलेज पे जा सकते हो विथ your gate examination. हाँ, और गेट एग्जामिनेशन के through as well as I I T जा सकते हो आप, पीयूसी में बहुत अच्छी टॉप लेवल की नौकरी भी कर सकते हो under the government of India. तो ये सब के लिए आप लोगों को गेट एग्जामिनेशन क्वालिफाई करना पड़ेगा, जो जिसमें हेल्प करेगा आपको फिजिक्स वाला अपने तरीके से। बेसिकली फिजिक्स वाला के बच्चों ने इस साल भी बहुत अच्छा रिजल्ट करके हर बैच से परचम लहराया है। के लिए फिजिक्स वाला ने लॉन्च कर दिया दो बैचेस, एक है पराक्रम टू पॉइंट ओ जो बेसिकली दो हज़ार चौबीस के स्टूडेंट्स के लिए, जिसका प्राइस रहेगा, ऑफर प्राइस रहेगा only four triple nine, and as well as Shreshtha two point O basically जो दो हज़ार पच्चीस के बच्चों के लिए है, जिसका प्राइस रहेगा ओनली सिक्स ट्रिपल नाइन। तो अगर जीतने का है शौकीन, जीतने का है ख्वाब, तो ऑब्वियसली फिजिक्स वाला आपका पूरा करेगा आपका सपना। बेसिकली यहाँ पे आपका मंडे टू फ्राइडे आप लोगों का क्लासेस हर वीक में देखने को मिलेगा। बेसिकली ये जो ऑफर था ये ऑफर वैलिड था अठारह मई तक, बट आप सब लोगों के रिक्वेस्ट के बेसिस पे अभी पच्चीस मई तक ये जो ऑफर है ये एक्सटेंड कर दिया गया है। बेसिकली फिजिक्स वाला ने आप लोगों के लिए रेडी किया है study material for GATE aspirants. Basically specially ये रेडी किया गया है गेट एस्पिरेंट्स के लिए, जहां पे टॉपिक वाइज आपको प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चंस है अलोंग विद डिटेल सॉल्यूशंस आपको मिल जाएगा। बेसिकली टू थाउजेंड एट से लेके two thousand twenty three तक सिक्सटीन इयर्स का detail topic wise question along with answers आपको मिल जाएगा, जहां पे आपको different different Q R codes मिलेगा। क्यू आर कोड्स के थ्रू आप लोग स्कैन करके जो है सॉल्यूशंस भी देख सकते हो, वीडियो सॉल्यूशंस आप लोग प्राप्त कर सकते हो। ये सब कुछ आपको मिलेगा only at the rupees of eight forty nine. So what are you waiting for guys, आप लोग जो यहाँ पे कूपन कोड देख रहे हो ए के फाइव हंड्रेड, आप लोग इसको यूज कर सकते हो और आपको मिल जाएगा एक्स्ट्रा पांच सौ रुपीज का ऑफ आपके कोर्स प्राइस के ऊपर। बेसिकली डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ जाओ, दिया हुआ लिंक पे जाके ज्वाइन करो आज ही पराक्रम एंड श्रेष्ठा बैच को, आज ही अभी के अभी। होगा कंप्यूटर साइंस की तरफ जाओ, नहीं तो मैं ऐसा भी देखा हूँ कि इसमें जाके बहुत लोग जो है हवा के हवा चल रहा है कंप्यूटर साइंस के चले चल जाते जाते उसके बाद जाके फंस जाते हैं, ठीक है। तो आपको आपके इंटरेस्ट को पहले समझना पड़ेगा कि आपको कौन से टॉपिक के ऊपर इंटरेस्ट है, उसके बाद डिसीजन लो, ना कि कोई लोग बोल रहा है सीएससी इस टाइम बहुत अच्छा चल रहा है उससे डिसीजन लो। देखिए बेसिकली अगर आप सीएससी IT करोगे तो आप लोगों को प्राइवेट कॉलेजेस पे सॉरी प्राइवेट जो इंस्टीट्यूट्स है, प्राइवेट बेसिकली जो आपको सेक्टर्स है, उस प्राइवेट सेक्टर्स में जॉब ऑब्वियसली थोड़ा बहुत ज्यादा मिलेगा, ठीक है, because computer का नॉलेज रहता है, कोडिंग रहता है। आजकल के दिन पे मैं बोलूंगा कि अगर आप लोग सिविल मैकेनिकल से भी हो और कोडिंग उसके अलग से टाइम देके कर पा रहे हो तो भी आपको अपॉर्चुनिटीज मिलेगा। ऐसा नहीं कि सिविल मैकेनिकल पे चले गए तो अपॉर्चुनिटीज खत्म हो गया, नहीं। सिविल मैकेनिकल पे जाने के बाद भी अगर आप लोग अलग से टाइम निकाल के कोडिंग करोगे, आपका जो सी जी पी ए है उसको सात साढ़े सात से ऊपर मेंटेन करोगे तो I am quite hundred percent sure कि आपको उसके बाद भी अपॉर्चुनिटी मिलेगा। तो सिविल मैकेनिकल मतलब करियर खत्म ये कभी नहीं है, बट हाँ प्राइवेट सेक्टर्स में थोड़ा ज्यादा अपॉर्चुनिटी हमारे C S C and I T वाले बच्चों को मिलते हैं, ये ठीक है। बट सिविल मैकेनिकल का और भी एक अलग सा अपॉर्चुनिटी है, लाइक एस एस सी जो जूनियर इंजीनियर जो पोस्ट निकलते हैं हर साल एस एस सी की तरफ से सेंट्रल गवर्नमेंट का जॉब निकलता है, बेसिकली वहां पे सिविल इंजीनियर्स को बहुत ज्यादा प्रायोरिटी मिलता है। इसके अलावा भी रेल में मैंने देखा है और बहुत बहुत जगह में मैंने ये जो है देखा है कि बहुत सारी जगह पे हमारे जो core branches basically civil, mechanical, electrical, ये तीन डिपार्टमेंट को एकदम चुन चुन के लेते हैं। जहां पे जो गवर्नमेंट सेक्टर है उसमें सीएससी IT का जो चांस है बहुत कम है। तो अब आपको चूज करना है कि आपको कौन से वे में जाना है। दोनों का ही डिफरेंट डिफरेंट सेगमेंट्स पे डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज हैं, बट आपको आपके हिसाब से जो है चूज करना आ, मुझे लगता है ये ठीक रहेगा। तो इधर डिपेंड्स अप टू you कि आप कौन सी चीज को अच्छा कर पाओगे, ठीक है। आप प्राइवेट सेक्टर में जा सकते हो, उसमें इजीली जॉब मिलेगा आपको इजीली, बट उसका जॉब सिक्योरिटी और जॉब का रिलायबिलिटी के ऊपर बहुत सारा क्वेश्चन चिन्ह अभी राइट टाइम पे है। अदर देन आप लोग सिविल मैकेनिकल कर सकते हो, इसमें आपको गवर्नमेंट जॉब का प्रायोरिटी ज्यादा मिलेगा, थोड़ा टाइम ऑब्वियसली लग सकता है गवर्नमेंट जॉब पाने में, बट उसका रिलायबिलिटी स्टेबिलिटी इससे ज्यादा ही होगा प्राइवेट जॉब से। तो दोनों का ही अलग अलग बेनिफिट्स हैं, इस पे आसानी से मिलता है, ये आपको आसानी से मिलना थोड़ा टफ है। तो आपको आपके हिसाब से मुझे लगता है डिसीजन लेना चाहिए। I feel कि ये थोड़ा छोटा डिस्कशन पे तो सब कुछ समझना पॉसिबल नहीं है, बट मुझे लगा कि जो जो मेन इंपॉर्टेंट मुद्दे और पॉइंट्स हैं जो ऑब्वियसली आपको जानना चाहिए कि कौन सा ब्रांच चॉइस करना चाहिए इस टाइम पे, इसके ऊपर मैंने आपको बोला। ऑब्वियसली इसके अलावा भी बहुत सारे डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं जिसके ऊपर वीडियोस akash time education पे आएगी आपके ब्रांच चॉइसिंग के टाइम पे जब काउंसलिंग होगा। ओके, उसके लिए जुड़े रहिए akash time education के साथ। So thank you for watching guys and thank you to all for today.